Hello friends, class tenth IT में अब हम लोग यहाँ डिस्कस करने वाले हैं अपना एक और टॉपिक। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ Track Changes क्या होता है। Track Changes यानी कि आप अपने डॉक्यूमेंट में जो कुछ भी चेंजेस करते हैं उसका एक रिकॉर्ड बना के रखते हैं और उसके बाद अगर आपको लगे तो आप उन चेंजेस को Accept कर सकते हो और आप चाहें तो उसको रिजेक्ट भी कर सकते हैं। Track Changes के साथ साथ ही दोस्तों हम लोग यहाँ दो और टॉपिक डिस्कस करेंगे। वो अपने पास होगा Comments. Comments कैसे हम यहाँ पर ऐड करते हैं अपने डॉक्यूमेंट में, कैसे उसको डिलीट करते हैं, कैसे उसको व्यू करते हैं, और इसी तरीके से हम लोग यहाँ देखेंगे कि दो डॉक्यूमेंट्स को अगर हम आपस में कंपेयर करना चाहें तो वो कैसे हम लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं एजेंडा क्या है अपने पास। यहाँ पर तीन टॉपिक मेन टॉपिक होंगे दोस्तों। एक अपने पास है Track Changes, दूसरा आपके पास है Comments और तीसरा आपके पास है Comparing Documents. इसमें हम बात करेंगे कि Track Changes क्या होता है, उसको कैसे आप अनेबल करते हैं, कैसे आप शो यानी कि देखना चाहते हैं आपके चेंजेस कैसे हुए, उसका review करना चाहें, उसको Accept या रिजेक्ट कर सकते हैं और साथ में आप अपने Track Changes को वापस से टर्न ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये कैसे करते हैं उसके बाद हम लोग Comments को आगे डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर कि Track Changes है क्या। Track Changes में अगर आप ये इमेज देख पा रहे हैं तो इसमें क्या है दोस्तों, आपने कुछ डॉक्यूमेंट्स लिखे, यहाँ आपने कहीं कोई चेंज कर दिया, यहाँ आपने कोई चेंज कर दिया, यहाँ आपने कोई चेंज कर दिया, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक आंख बनी हुई है जो कि ये सब कुछ देख रही है आप अपने डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या चेंजेस कर रहे हैं। जो भी आप डॉक्यूमेंट में चेंजेस कर रहे हैं उन चेंजेस का यहाँ पर एक रिकॉर्ड बना करके रखा जाता है। ठीक है, और उस रिकॉर्ड को या आपने जो भी ट्रैक बनाया है, जो भी आपने चेंजेस किए हैं, उसको आप बाद में कभी भी Accept या रिजेक्ट कर सके। तो यहाँ पर हम लोग ये देख रहे हैं Track Changes in LibreOffice Writer, ये बेसिकली सभी में काम करता है, लिब्रे ऑफिस हो या ओपन ऑफिस हो या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हो। तो Track Changes in LibreOffice Writer is a feature that allows you to keep track of modification. आपने डॉक्यूमेंट में जो भी चेंजेस किए उसका एक ट्रैक बना करके रखेगा। ठीक है, मेड टू द डॉक्यूमेंट. जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसके अंदर अगर आपने कोई भी चेंजेस कर दिए, उसको अगर आप चाहते हैं तो उसका एक ट्रैक बना के रखना है तो आप कर सकते हैं। This is particularly useful when जब आपके पास आपका एक डॉक्यूमेंट है जिसमें आप भी काम कर रहे हैं और आपके डॉक्यूमेंट में कोई और भी काम कर रहा है, तो अगर कोई दूसरा व्यक्ति आपके इस डॉक्यूमेंट में चेंज कर रहा है तो उसने क्या कुछ चेंजेस करे ये अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं with others as it allows all changes. तो ये आपके ऊपर है कि उसने जो भी चेंजेस किए वो सारे आपको यहाँ Accept करने हैं या नहीं, वो चेंजेस करने देने हैं या नहीं। ठीक है, to be reviewed and either accepted और रिजेक्टेड। आप उसको Accept करेंगे, रिजेक्ट करेंगे before becoming part of the final document. तो आपके डॉक्यूमेंट्स को फाइनली जब लास्ट में आप देखना चाहते हैं तो जो भी चेंजेस हुए वो रखने हैं या नहीं रखने वो आप यहाँ देखते हैं। अब यहाँ हम बात करेंगे कैसे हम Track Changes को ऑन करेंगे।
तो इसके लिए क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है एडिट मेन्यू। एडिट मेन्यू में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, वो है Track Changes, और यहाँ पर आपको एक बार रिकॉर्ड को इसको ऑन करना है। अगर आपने एक बार ऑन कर दिया तो अब आप अपने डॉक्यूमेंट में जो भी चेंजेस करेंगे वो सब रिकॉर्ड होता जाएगा, और लास्ट में जब आपको लगे कि अब मुझे इसको नहीं रखना है तो आप इसको वापस यहाँ पे जाकर के इसको बंद कर देंगे। तो इसी पे आपको फिर से क्लिक करना पड़ेगा, जिससे कि आप उसको स्टॉप कर देंगे, रिकॉर्डिंग को ऑफ कर देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों इसमें एक ऑप्शन आएगा शो, ठीक है, शो करेंगे तो वो सारे चेंजेस आपको दिखाएगा। मैनेज करना चाहते हैं वो सारे ऑप्शन है, Accept, रिजेक्ट, वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, एक डॉक्यूमेंट बनाएंगे। अभी डॉक्यूमेंट बना लेने के बाद में मैं यहाँ पर क्या करूंगा दोस्तों, एडिट मेन्यू के Track Changes में जाके इस रिकॉर्ड को स्टार्ट कर दूंगा। अब उस स्टार्ट कर लेने के बाद में जब मैं यहाँ पर कोई भी चेंजेस करूंगा, किसी भी टाइप की मॉडिफिकेशन अगर आप देखेंगे, चाहे डिलीट कर रहे हैं, चाहे कुछ ऐड कर रहे हैं, चाहे आप फॉर्मेटिंग चेंज कर रहे हैं, कुछ भी, तो आप देखेंगे कि आपके डॉक्यूमेंट के अंदर एक जो है वो एक मार्क हो जाएगा। एक साइड में कहूँगा लेफ्ट साइड के अंदर आपके पास एक तो लाइन बन के आ जाएगी और साथ साथ में वहाँ आपके टेक्स्ट का कलर भी चेंज हो जाएगा, जो ये बता रहा है कि यहाँ आपने कोई चेंजेस किए हैं। इसको एक बार पहले मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा देता हूँ दोस्तों। इसके लिए मैं यहाँ पर राइटर स्टार्ट कर लेता हूँ। जब मैं राइटर स्टार्ट करूंगा, मैं एक बार इसमें ऐसे ही कुछ लिख देता हूँ, जैसे कि this is a sample text, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसके अंदर कुछ कंटेंट लिख दिया है। इसकी साइज मैं बढ़ा देता हूँ थोड़ी सी, और फिर उसके बाद मैं इसको ऐसे कॉपी पेस्ट करता जाता हूँ, ठीक है। इस तरीके से मैंने इसमें कुछ कंटेंट फिर से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। इस तरीके से मैंने इसमें कुछ लिख दिया है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स बनाना तो हमको आता ही है। अब इसके अंदर सपोज आपको कोई कलर वगैरह भी चेंज करना है, अभी कुछ नहीं होगा, ठीक है। मैं जैसे इसको पॉपिंस कलर कर इसकी फॉन्ट रख देता हूँ, साइज इसकी ठीक है ट्वेंटी फोर। मैं इसको बोल्ड करना चाहता हूँ, इसको मैं इटैलिक बोल्ड हटा देता हूँ, थोड़ा गंदा लग रहा है, और यहाँ से मैं इसका कोई कलर भी चेंज कर देता हूँ। इस तरीके से मैंने अपना एक डॉक्यूमेंट कर दिया। मैं एक बार इसको ब्लैक ही रख लेता हूँ, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये मेरा फाइनल डॉक्यूमेंट है। अब इस डॉक्यूमेंट में और अगर कोई चेंजेस करता है तो मुझे पता चल जाए। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा दोस्तों, सिंपल सा है, एडिट में जाऊंगा। एडिट में एक ऑप्शन है Track Changes, जिसमें सबसे ऊपर आपको दिख रहा है रिकॉर्ड। एक बार आपने अगर इसको रिकॉर्ड को ऑन कर दिया, अब इसके बाद अब मैं अपने डॉक्यूमेंट में दोस्तों कोई भी चेंज करता हूँ, मतलब इस कंप्यूटर पे अब इसमें कोई भी चेंज होगा इस डॉक्यूमेंट में, तो वो कहीं ना कहीं रिकॉर्ड हो रहा है। जैसे मैं यहाँ पर क्या करता हूँ दोस्तों, ये जो दिस लिखा है ना, इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। आप देख रहे होंगे इसके ऊपर एक लाइन आ गई, मैंने डिलीट कर दिया, हालांकि हुआ नहीं है लेकिन फिर भी शो कर रहा है। माउस ले जाने पर बोला डिलीटेड, और यहाँ आगे आप देखेंगे एक लाइन आपको बनी हुई दिख रही है। ऐसे ही ये जो सैंपल लिखा है दोस्तों, इसको मैं सेलेक्ट करके इसकी साइज थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ। आप देखेंगे इसके भी आगे एक लाइन बन गई है और इसका यहाँ पर कलर चेंज हो चुका है, मतलब यहाँ आपने कोई चेंजेस किए। दोस्तों यहाँ पर this is a sample text की जगह मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ this is a sample document, ठीक है। तो मैंने यहाँ से कुछ हटाया, इसमें कुछ लिखा, अगर आप डिलीट कर रहे हैं, कुछ आप इंसर्ट कर रहे हैं, ठीक है, आप कोई फॉर्मेट चेंज कर रहे हैं, वही सभी के सभी चीज़ें यहाँ पर आपकी रिकॉर्ड हो रही है। अब ये जो आप रिकॉर्ड कर रहे हैं, आप चाहते हैं इसको रिकॉर्डिंग को मैनेज करना है तो आप यहाँ Track Changes में जा सकते हैं। पहले तो आप शो इस तरीके से आप उसको हटा भी सकते हैं, जैसे अभी मैंने इसको वापस हटा दिया तो वो सारे चेंजेस हो चुके हैं, ठीक है। Accept Accept or Reject की बात नहीं कर रहा, बट वो चेंजेस मैंने कर दिए। हमको ये देखना है क्या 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 यहाँ पर चेंजेस हुए हैं, तो एडिट में ही जाना है। फिर से आपके पास ऑप्शन क्या आता है, Track Changes, जैसे शो करेंगे वो आपको दिख रहा है यहाँ पर ये ये चेंजेस हुए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों इसमें और ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, वो आता है आपके पास, वो है Accept or Reject. आप देखिए Accept ऑल करेंगे तो सारे के सारे जो भी चेंजेस हुए हैं वो सारे के सारे Accept हो जाएंगे, रिजेक्ट ऑल कर देंगे तो सारे के सारे रिजेक्ट हो जाएंगे, मतलब पहले की तरह आपका डॉक्यूमेंट रहेगा। इसमें आप मैनेज करना चाहते हैं तो मैनेज में आपको यहाँ पर बता रहा, देखो यहाँ पर आपने कुछ लिखा है या यहाँ से कुछ हटाया है, यहाँ पर फॉर्मेटिंग, यहाँ कुछ एडिटिंग, इस तरीके से आपको दिखा रहा है। आपको जो भी रखना है आप यहाँ से Accept or Reject भी कर सकते हैं, डायरेक्ट यहाँ से भी Accept all reject all, accept और रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि ये वाला था, ये दिखा रहा है आपको यहाँ पर, यहाँ हमने इसको हटाया था, ठीक है, ये हमने ऐड करा था, या हमने फॉर्मेटिंग बदली थी और यहाँ पर हमने इसको डिलीट किया था। इसको रखना है तो ठीक है, आप इसको रिजेक्ट कर लीजिए, Accept कर लीजिए, मैं Accept करता हूँ, वो हट जाएगा। इस तरीके से और भी अगर आप चाहें तो रिजेक्ट ऑल सारे के सारे रिजेक्ट कर सकते हैं आप, ठीक है। अभी ये लास्ट एक और रह गया तो आप चाहें तो इसको फिर से रिजेक्ट ऑल करके हटा भी सकते हैं। इस तरीके से हमने यहाँ पर देखा है Track Changes क्या होता है, इसको कैसे हम लोग यहाँ अनेबल करते हैं, कैसे इसको शो करते हैं या हाइड करते हैं, किस तरीके से हम इसको मैनेज करते हैं, ठीक है। तो यही ऐसे कुछ टॉपिक्स है जो हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। ये आपको बता दिया मैंने अनेबल करना क्या करना होता है, एडिट के अंदर Track Changes में रिकॉर्ड ऑन कर दीजिए, ठीक है। शो करना है तो शो के लिए क्या करना है, आपको इस Track Changes के अंदर इस शो बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर जाएंगे, ये रहा एडिट आपके पास, इसके अंदर Track Changes के अंदर ये रहा आपके पास शो, तो ये शो कर देगा, ठीक है। This will highlight any changes, जो भी आपने भी चेंजेस किए थे, ठीक है, वो शो भी कर रहा है, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे तो वो हाइड भी कर देगा। इसी टाइप से नेक्स्ट है आपके पास Review Changes. अगर आप रिव्यू करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर आएंगे, ठीक है, Track Changes के अंदर मैनेज पे, ये रहा आपके पास थर्ड नंबर पे मैनेज। यहाँ पर आपने अभी जो देखा था, यहाँ पर प्लस या फिर यहाँ पर जो आपने पेंसिल का जो सिंबल देखा था, फॉर्मेटिंग का, वो सारी चीज़ें आपने देखी थी जिसको आपको Accept या फिर रिजेक्ट करना होता है। तो आपके पास ऑप्शन है एक सिंगल इंडिविजुअल Accept या रिजेक्ट करना है या Accept ऑल और रिजेक्ट ऑल करना है। From here you can accept and reject each changes individually और Accept और reject all changes at once, एक साथ भी आप चाहे तो उनको हटा सकते हैं। इसी टाइप से Accept or Reject Changes में आप चाहे तो ये आपको यहाँ नीचे भी ऑप्शंस दिखाई रहा था, ठीक है, यहाँ से भी आप चाहे तो कर सकते हैं। तो इसके साथ साथ आप राइट क्लिक करके भी कर सकते हैं जो भी चेंजेस आपके पास है। जैसे ये डॉक्यूमेंट आपके पास था, ठीक है, मैं एक बार इसको ऐसे ही अनडू कर देता हूँ या मैं एक बार इसको फिर से रीडू कर देता हूँ, ठीक है। इस तरीके से क्या हमने जो लिखा था अभी इसके ऊपर अगर मैं राइट क्लिक करता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पर भी Accept Changes, Reject Changes आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ से भी आप करना चाहें तो बदल सकते हैं। इसी टाइप से ये भी मैंने आपको बता दिया कैसे Accept और रिजेक्ट करेंगे। टर्न ऑफ करना मतलब अब आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, तो आप यहाँ पर जाएंगे फिर से। अभी देखिए यहाँ पर आपको दिखा रहा है लाइन है, ठीक है। मैं अभी भी इसके अंदर जाकर के इस वाली लाइन में अगर कुछ लिखता हूँ तो अभी भी ये Track Changes ऑन ही है। ऑफ करने के लिए फिर से आप एडिट में ही जाएंगे, Track Changes के अंदर इस रिकॉर्ड के ऊपर जैसे क्लिक कर देंगे, अब वो मैंने ऑफ कर दिया दोस्तों। अब आप इसमें कुछ भी लिखें, कुछ भी डिलीट करें, अब यहाँ पर कोई आपका रिकॉर्ड नहीं रख रहा है, ठीक है। Track Changes समझ में आ गया होगा, सिंपल सा था। इसमें मैंने आपको बता दिया क्या करना है। यहीं से आपने इसको ऑन किया था, यहीं से आपको इसको वापस से ऑफ कर देना है, ठीक है। तो अनचेक कर देंगे तो ये वापस आपका हट जाए। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट आपके पास टॉपिक आता है कमेंट। कमेंट आखिर क्या होता है? कई बार क्या होता है, कोई डॉक्यूमेंट में हम लोग कुछ कंटेंट लिख रहे होते हैं और उसमें से किसी एक पर्टिकुलर टेक्स्ट के बारे में, जैसे सपोज इसके बारे में मैं कुछ लिखना चाह रहा हूँ, तो इसको सेलेक्ट करके यहाँ से मैं एक लाइन लेके आऊँ और यहाँ पर मैं जो कुछ भी लिखना चाहता हूँ लिख सकता हूँ। ऐसी अगर इस टेक्स्ट के बारे में अगर मुझे कुछ लिखना है तो मैं यहाँ आकर के साइड में लिख सकता हूँ, जिससे कि जैसे मैं माउस इसके ऊपर लेके जाऊँगा उसके बारे में मुझे कुछ शो कर देगा, ठीक है, और एकदम साइड में दिखाएगा जो डॉक्यूमेंट में प्रिंट नहीं होता है। तो इसी टॉपिक को दोस्तों हम लोग यहाँ प्रैक्टिकली देख लेते हैं। यहाँ पर जैसे अपना डॉक्यूमेंट था, मैं दोस्तों इसको सेलेक्ट करके एक बार हटा देता हूँ और फिर वापस से लिख देता हूँ this is a sample text. इस तरीके से मैंने अपना कुछ कंटेंट लिख दिया, इसको मैं कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ इस तरीके से। अब सपोज दोस्तों यहाँ पर मैं ये जो कंटेंट लिख रहा हूँ इसमें से किसी टेक्स्ट के बारे में मुझे कुछ लिखना है। सपोज कि इस सैंपल को मैं सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर इंसर्ट में जाऊंगा क्योंकि मुझे इंसर्ट करना है कमेंट, तो मैं इंसर्ट में जाऊंगा, देखेंगे यहाँ आपको दिख जाएगा कमेंट। इसकी शॉर्टकट भी है आपके पास, वो है control plus alter plus C. जैसे इस पे जाऊंगा आप देखेंगे राइट साइड के अंदर यहाँ आपको कुछ जगह दिख रही है और यहाँ पर मैं इसके बारे में कुछ भी लिख सकता हूँ, जैसे कि मैं लिख देता हूँ एक्स वाई जेड कंटेंट, ठीक है, या कुछ भी एक्स वाई जेड लिख के छोड़ देता हूँ। तो यहाँ अपना एक कमेंट आ चुका है। इसी टाइप से अगर मैं इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करता हूँ, मैं इस टेक्स्ट के ऊपर जैसे ही सेलेक्ट कर लेने के बाद इंसर्ट में जाकर के फिर से कमेंट करता हूँ तो एक बार नया कमेंट आ गया। इसके अंदर मैं लिख देता हूँ ऐसे ही सपोज की डेमो, ठीक है। तो ये आपके पास यहाँ पर कमेंट आ चुका है। अब अगर आप चाहें तो कमेंट को यहाँ पर हाइड भी कर सकते हैं, ठीक है, अपन अभी आगे डिस्कस करते हैं। तो कमेंट क्या था ये मैंने आपको बता दिया, क्या करेगा, ऐड कमेंट, हाईलाइट टेक्स्ट करना पड़ेगा। जो भी टेक्स्ट आप करना चाहते हो उसको सेलेक्ट कर लीजिए। If you want the comment to related to specific text उसको हाईलाइट कर लीजिए सबसे पहले, और उसके बाद इंसर्ट मेन्यू में आपको आना है, ठीक है। तो ये रहा आपके पास इंसर्ट मेन्यू और इसके अंदर आपको ऑप्शन दिख गया था कमेंट। आप इसके ऊपर जाके क्लिक भी कर सकते हैं इंसर्ट मेन्यू में कमेंट पे, और शॉर्टकट भी control plus alter plus C, ठीक है। कमेंट डायलॉग बॉक्स आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो comment box will appear in the margin, margin area में आपको दिख रहा था, आप उसके अकॉर्डिंग कुछ भी टाइप कर सकते हैं अपने notes. After typing your document click anywhere, आप कहीं पर भी क्लिक कर दीजिए डॉक्यूमेंट में ताकि वो आपका कमेंट जो एडिट हो रहा था वो हट जाएगा। उसके बाद है कैसे आप इसको देखना चाहते हैं और वापस आप हाइड करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी ये comment are displayed in the margin of the document and Link to the relevant part of the text with the dotted line. तो ऐसे आपको डॉट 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 करके आपको एक लाइन दिख जाती है। टू व्यू और एडिट अ कमेंट, इसके लिए क्या करना है आपको, इसके ऊपर जाके सिंपल सा क्लिक कर दीजिए, click on this comment bubble in the margin. Suppose अगर आप इसके ऊपर जाकर के क्लिक कर देंगे तो आप इसमें एडिट भी कर सकते हैं। और अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे दोस्तों, उसके लिए है एडिट अ सिंगल कमेंट। आप उस एडिट कर दें, उसको सेलेक्ट कर लीजिए। डिलीट करने के लिए आप उसको सिंपल सा राइट क्लिक करेंगे तो जो भी आपका कमेंट है उसके ऊपर जैसे आप राइट क्लिक करेंगे ऑप्शंस आएंगे, आप यहाँ से डिलीट करना चाहे कर सकते हैं, ठीक है। डिलीट ऑल करना चाहे तो वो भी आपके पास ऑप्शन है, आप वो भी डिलीट कर सकते हैं। तो डिलीट करना चाहे, डिलीट ऑल करना चाहे आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा क्या है कि आप यहाँ पर जो भी आपने डिलीट कर दिए हैं, ठीक है, इसके अंदर आपको एक और ऑप्शन मिल जाएगा, वो है go to edit track changes में डिलीट ऑल Comments भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, वहां से भी आप इसको डिलीट कर सकते हैं। देखिए ये जो आपके पास थे, मैं इस पे जाता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आपके पास ऑप्शन मिल जाएगा, आप इसको भी डिलीट करना चाहें, ठीक है। तो ये आपके पास था, राइट क्लिक करें, ये रहा ऑप्शन आपके पास डिलीट का, यहाँ से कर सकते हैं। और दूसरा आपको मैंने कहा था एडिट में जा सकते हैं और इसके अंदर आपके पास एक ऑप्शन था Track Changes, यहाँ पर भी आपके पास जो भी आपके जो भी मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर रखे हैं, जैसे ये अगर सेलेक्ट कर रखा है तो आप यहाँ पर भी एडिट में जाकर के Track Changes में जाकर के आप यहाँ से मैनेज में भी इसको डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। खैर, तो आपने डिलीट कैसे करना है वो समझ में आ गया होगा। इस टाइप से दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट बात करने वाले वो है Comparing Documents. आप उसको कंपेयर कैसे करेंगे, ठीक है। तो कंपेयर करने का मतलब क्या हो गया, एक कोई डॉक्यूमेंट है आपके पास, आपने उसकी एक कॉपी बनाई, आपने अपने फ्रेंड्स को दे दी, आपके फ्रेंड्स ने उसमें कहीं कोई चेंजेस कर दी और चेंजेस करने के बाद वो फाइल आपको वापस दी। अब आपके पास दो कॉपी हो गई, तो दो डॉक्यूमेंट्स को, दो कॉपीज को अगर आप आपस में कंपेयर करना चाहें तो कैसे करेंगे, उसके लिए भी ये आपके पास ऑप्शन है Track Changes के अंदर, एडिट के अंदर, और वो ऑप्शन है आपके पास कंपेयर डॉक्यूमेंट, ये भी आपको यही मिलता है। जैसे खैर मैं एक बार दोस्तों इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, मैं इसके ऊपर राइट क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से डिलीट कर देता हूँ कमेंट, इसके ऊपर भी जा करके डिलीट कर देता हूँ। ये अपना एक कमेंट कह सकते हैं कि एक फाइल थी, मैं इसको यहाँ से सेव कर देता हूँ और इसका नाम रख देता हूँ सपोज कि सी एम पी वन, ठीक है। अब ये जो सी एम पी वन है फाइल, इसी की मैं एक और कॉपी बना देता हूँ। कॉपी कैसे बनाते हैं दोस्तों, फाइल में जाएंगे आप और सेव एज कर सकते हैं और यहाँ पर आपके पास इसका मैं नाम रख देता हूँ सी एम पी टू, ठीक है। अब सी एम पी टू हो गई। अब सी एम पी टू के अंदर यानी कि जो कंपेयर टू नाम की फाइल है इसके अंदर मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है और यहाँ पर ऐसे ही कुछ और टेक्स्ट लिख देता हूँ। सपोज कि मैं लिख देता हूँ ऐसी डेमो टेक्स्ट, ठीक है। अब ये एक अलग फाइल है, इसको भी मैं सेव कर लेता हूँ और यहाँ से इस फाइल को मैं बंद भी कर देता हूँ। अब मेरे को यहाँ पर दोस्तों दो फाइल है, सपोज वो एक फाइल ये, दूसरी फाइल वो थी, मेरे कंप्यूटर में दो फाइल्स हैं, दोनों डॉक्यूमेंट्स को मैं अगर मैं कंपेयर करना चाहता हूँ तो वो मैं कैसे करूँगा, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जिसमें भी चेंजेस करने पहले आप उसको ओपन कर दीजिए। जैसे कि ये फाइल मेरी ओपन ही है, ठीक है। आप कहाँ जाएंगे, एडिट में, एडिट में क्या ऑप्शन है, Track Changes. इसमें क्या ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, कंपेयर डॉक्यूमेंट। इस फाइल को किसके साथ कंपेयर कर रहे हैं, डॉक्यूमेंट वन के साथ। तो ये बता रहा है कि इसमें इतने कुछ चेंजेस आपके पास हुए हैं, ठीक है। बेसिकली दो चेंजेस हुए जिसकी वजह से पूरा का पूरा आपका डॉक्यूमेंट हिल चुका है। उसमें से सबसे पहले तो ये है आपके पास, क्योंकि आपने यहाँ एंटर किया था, ठीक है, तो ये बोल रहा है इसको आप Accept करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते। दूसरा ये वाला है, आपने यहाँ से इसको जैसे भी हटाया हो, जो भी काम किया हो, तो बोल रहा है ये आपके पास एक और है, इसको भी आप Accept या रिजेक्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। मैंने क्या कर दिया दोस्तों, दो डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पर कंपेयर कर लिया, ठीक है। तो ये आप कैसे करते हैं ये मैंने आपको अभी अभी जस्ट बताया है। इसके लिए आपके पास वही सारे ऑप्शंस जो कि मैं आपसे कह भी रहा था कि आप क्या करेंगे, एडिट मेन्यू में जाएंगे, एडिट मेन्यू में क्या मिलेगा, Track Changes, और यहाँ है कंपेयर डॉक्यूमेंट, ठीक है। In LibreOffice Writer you can compare two documents to see the difference between them, which is specially useful for reviewing changes और अपडेट, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या चेंजेस, क्या क्या अपडेट हुआ है। इसके लिए क्या करेंगे, open the document you want to compare, और उसके बाद आप एडिट के अंदर Track Changes में कंपेयर डॉक्यूमेंट में जाएंगे, जैसा कि साइड में भी दिख रहा है। इसके बाद दोस्तों आपके पास क्या आता है, a file dialogues will open select and second documents, जैसे कि अभी हमने देखा था कंपेयर करा था डॉक्यूमेंट टू को डॉक्यूमेंट वन के साथ, ठीक है। और फिर उसके अंदर आपके पास आपको सारे के सारे डिफरेंसेस दिख जाएंगे, और ये जो डिफरेंसेस आपके सामने आए हैं इनको अगर आप चाहें तो Accept करें, आप चाहें तो यहाँ इसको रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। If you want you can go through the track changes and choose accept और रिजेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तो इसके ये कैसे मिलता है आपको, एडिट के अंदर Track Changes में मैनेज चेंजेस में जाकर के आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि डॉक्यूमेंट्स को कैसे हम कंपेयर कर सकते हैं। दो फाइलें हैं, आपस में एक दूसरे को कंपेयर करना चाहते हैं, वही मिल जाएगा आपको Track Changes के अंदर, ठीक है। Track Changes ऑप्शन वो भी आपको यहाँ एडिट के Track Changes में मिल जाएगा। एक कमेंट का ऑप्शन था वो आपको इंसर्ट में मिल चुका था, लेकिन उसको भी अगर आप डिलीट करना चाहें तो वो भी आपको एडिट में ऑप्शन मिल जाता है Track Changes के अंदर। इस तरीके से इस चैप्टर से रिलेटेड, इस यूनिट से रिलेटेड दोस्तों ऑलमोस्ट सारी बातें हम लोग यहाँ कर चुके हैं। इनकेस दोस्तों अगर आपके माइंड में कोई डाउट होता है इस कंप्लीट यूनिट से लेकर के या क्लास टेन के किसी भी टॉपिक से लेकर के, तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं, पूरी कोशिश करता हूं मैं रिप्लाई करने की। तो आज के इस वीडियो में इतना ही करते हैं दोस्तों, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई यूनिट के साथ। तो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे दोस्तों यूनिट नंबर टू के बारे में, जिसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि हमारे बोर्ड के एग्जाम में आते हैं, तो वो हम लोग डिस्कस करते हैं। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.